हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Episode 2 की शुरुआत में शिंगजाओ जब अपनी गर्लफ्रेंड को बाय कहकर अपनी गाड़ी के पास आता है तो ये यहाँ पर जेंगशु का रेड ब्रेसलेट देखता है और ये ब्रेसलेट देते हुए शिंगजाओ ने कहा था कि ये हमारे रिलेशनशिप के लिए गुड लक चार्म है और इसी तरह से हम लोग इकट्ठे बूढ़े होंगे। अब इस ब्रेसलेट को यहाँ पर देखकर इसको फिक्र होने लगती है। दूसरी तरफ जेंगशु घर पर आकर वो चीजें जो इसको शिंगजाओ ने दी होती हैं एक जगह पर पैक कर रही होती है। थोड़ी देर बाद शिंगजाओ जेंगशु के घर पर आ जाता है और उसे कहने लगता है कि मुझे प्लीज एक्सप्लेन करने दो, लेकिन जेंगशु कहती है कि मैं तुमसे ब्रेकअप कर रही हूँ। ये कहकर ये दरवाजा बंद कर लेती है, लेकिन ये सब कुछ जेंगशु सोच रही होती है। अब जब शिंगजाओ जेंगशु के घर पर आता है, जैसे ही दरवाजा खोलती है तो शिंगजाओ इसे कहता है कि मैं तुमसे ब्रेकअप करता हूँ। शिंगजाओ कहने लगता है कि उससे मिलने से पहले मैं हमेशा ये समझता था कि हार्डवर्क करना बहुत ही मीनिंगफुल होता है, लेकिन अब मैं इस तरह की जिंदगी नहीं गुजारना चाहता और ना ही मेरे अंदर हार्डवर्क करने की कोई मोटिवेशन है। तुम्हें पता है कि उसकी फैमिली किस तरह की है, उसकी अंकल की कार के लाइसेंस प्लेट पर नंबर भी रिपीट होते हैं। ये मेरा मौका है इसलिए मैं इसको गंवाना नहीं चाहता, लेकिन अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हारे साथ दोस्त रह सकता हूँ। जेंगशु कहती है कि क्या तुम मेरा फोन लाए हो, तो शिंगजाओ इसको फोन दे देता है इसका। जेंगशु बहुत गुस्से में होती है और फिर ये इसका दिया हुआ सामान इसको वापस कर देती है और कहती है कि तुम्हारा दोस्त कौन बनना चाहता है, मेरे सामने से चले जाओ। ये कहकर ये दरवाजा बंद कर लेती है। अब जेंगशु की दोस्त शेन इससे मिलने के लिए आ गई होती है। जेंगशु कह रही होती है कि जब उसने मेरे साथ ब्रेकअप किया तो मुझे बहुत गुस्सा आया, क्या तुम इस बात पर यकीन कर सकती हो कि जो सामान मैंने उसको वापस किया था वो उसमें से सिर्फ गोल्डन ब्रोच ही वापस लेकर गया। शेन को भी अब शिंगजाओ पर बहुत गुस्सा आ रहा होता है। शेन इसको कहने लगती है कि तुम इस तरह के इंसान के लिए क्यों गुस्सा कर रही हो। जेंगशु कहती है कि मैं अपने गम को काम की मोटिवेशन में स्विच करना चाहती हूँ और कल मैं शियोन से इंटरव्यू लेकर ही रहूंगी। दूसरी तरफ शियोन घर पर जेंगशु के बारे में पढ़ रहा होता है। इसके बारे में जानने के बाद कहता है कि ये लड़की तो काफी इम्प्रेसिव है, लेकिन इसके बावजूद उसके न्यूज़पेपर वालों ने किसी और लड़की को मेरे साथ इंटरव्यू करने के लिए रेकमेंड किया। और अब शियोन को जेंगशु का ही ख्याल आने लगता है और अब शियोन को इसकी नीस की कॉल आ जाती है। अगले दिन ऑफिस आने के बाद जेंगशु मिस यी के पास आती है और मिस यी से कहती है कि मैं कल शियोन के साथ इंटरव्यू नहीं कर पाई, लेकिन मैं शियोन के असिस्टेंट के साथ इंटरव्यू को दोबारा से शेड्यूल करने की कोशिश कर रही हूँ, आप फिक्र नहीं करें, मैं वक्त पर इंटरव्यू को सबमिट करवा दूंगी। मिस यी कहती है कि आखिर तुमने सनग्लासेस क्यों पहनी हुई हैं? और फिर जेंगशु अपने सनग्लासेस उतार कर मिस यी को दिखा देती है। तो मिस यी कहने लगती है कि अगर शियोन के साथ तुम्हारा इंटरव्यू नहीं हुआ था तो तुम्हें अपने बॉयफ्रेंड के साथ उसकी बर्थडे सेलिब्रेट करनी चाहिए थी, इस पे रोने वाली क्या बात है। जेंशु को जवाब नहीं देती तो मिस यी कहती है कि क्या तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने तुम पर चीट किया है। मिस यी ये जानकर हंसने लगती है। तो जेंशु कहती है कि मेरे बॉयफ्रेंड ने मुझ पर चीट किया है, लेकिन आप खुश क्यों दिखाई दे रही हैं। मिस यी कहने लगती है कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि तुम और शिंगजाओ एक दूसरे के लिए सूटेबल नहीं हो, दो लोगों के हमेशा साथ रहने के लिए कंपेटेबिलिटी बहुत अहम है। जेंशु कहती है कि आप ठीक कह रही हैं, मैं अब अपने काम पर वापस जाती हूँ। ये जाने लगती तो मिस यी कहती है कि क्या तुम्हें दो दिन का ऑफ चाहिए, वैसे भी तुम्हारा भी ब्रेकअप हुआ है। तो जेंगशु कहती है कि जो मेरे डार्क सर्कल्स आपको नजर आ रहे हैं ये शियोन के साथ इंटरव्यू करने के लिए काम करने के कारण हुए हैं, ना कि एक धोखेबाज के गम में। ये कहकर जेंगशु यहाँ से चली जाती है।
इसके बाद जेंगशु लीन टेक्नोलॉजी पर इंटरव्यू लेने के लिए आई होती है। लीन टेक्नोलॉजी के एम्प्लॉय जेंगशु से कहती है कि लीन टेक्नोलॉजी एक स्टार्टअप कंपनी है, इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि इस इंटरव्यू के जरिए पब्लिक हमें समझ सकेगी और इन्वेस्टर्स भी हम में इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन हमारे सीईओ कम्युनिकेशन में इतने अच्छे नहीं हैं। तो जेंगशु कहती है कि मिस्टर चेन से कहिएगा कि वो ज्यादा नर्वस नहीं हो और हम उसी बारे में बात करेंगे जिसके बारे में वो अच्छे हैं और ज्यादा जानते हैं। ये एम्प्लॉय कहती कि ठीक है और ये कहकर यहाँ से चली जाती है। जब जेंगशु जा रही होती है तो यहाँ पर शियोन आ रहा होता है अपने असिस्टेंट के साथ। अब जेंगशु बेकरी पर आ जाती है, उसको याद आता है कि ये शिंगजाओ के साथ भी यहाँ आया करती थी। जेंगशु अब अपना ऑर्डर कर देती है और इतने में यहाँ पर शिंगजाओ आता है अपनी नई गर्लफ्रेंड के साथ। शिंगजाओ इससे कह रहा होता है कि तुम अपने अंकल से कब बात करोगी कि वो मुझे मिनग्यू ग्रुप में हायर कर ले। तो उसकी गर्लफ्रेंड कहने लगती है कि मिनग्यू ग्रुप का लोगों को हायर करने का सिस्टम बहुत स्ट्रिक्ट है। और अब यहाँ पर जेंगशु भी इन दोनों को देख लेती है। शिंगजाओ कहते हैं कि तुम अपने अंकल से कब बात करने वाली हो, क्योंकि मैं तुम्हें ज्यादा इंतजार नहीं करवाना चाहता। अब इसकी गर्लफ्रेंड भी जेंगशु को देखती है और ये जानकर शिंगजाओ से कहती है कि मुझे वो एग टॉट्स खाने हैं और जैसे ही ये जेंगशु को देखता है तो एकदम डर जाता है। शिंगजाओ जेंगशु से कहता है कि ये चेनली है और चेनली इसको साइड पर करने के लिए धक्का दे देती है। जेंगशु को इसकी हरकत पर गुस्सा तो आया होता है, इसको कुछ कहने लगी होती, लेकिन इसकी नजर इसके ब्रोच पर पड़ जाती है और कहने लगती है कि किसी को सेकंड हैंड चीजें बहुत अच्छी लगती हैं और ये शिंगजा को थम्स अप दिखाकर चली जाती है। इस बात पर चेनली गुस्सा करते हुए कह रही होती है कि इसने आखिर तुम्हें सेकंड हैंड कैसे कहा है। अब शियोन सिग्नल पर खड़ा होता है तो ये जेंगशु को देखता है जो कि इन दोनों को देखने के बाद अपना सारा गुस्सा इस दरख्त पर निकाल रही होती है। जेंगशु जब वापस मुड़ती है तो ये रिपीटेड नंबर वाली लाइसेंस प्लेट को देखकर कहती है कि यकीनन उस अमीर अंकल की गाड़ी होगी। ये अपने आप से कहती है कि मैं शियोन के साथ अपना इंटरव्यू खत्म कर लूं, इसके बाद मैं इससे निपटूंगी। अब जेंगशु शियोन की कार की विंडो नॉक करती है और कहती है कि मेरे फोन की बैटरी खत्म हो गई है, क्या मैं आपका पावर बैंक बोरो कर सकती हूँ? शियोन कहते हैं कि मेरे पास पावर बैंक नहीं है। जेंगशु कहती है कि फिर क्या आप मुझे राइड दे सकते हैं, क्योंकि मैं आपकी कार में अपने फोन को चार्ज करना चाहती हूँ। अब शियोन सारी विंडो नीचे कर लेता है। जेंगशु तो इसको बहुत गौर से देख रही होती है। शियोन कहने लगता है लेकिन मेरी गाड़ी एक लड़की को उसके बॉयफ्रेंड के साथ नहीं लेकर जाएगी। और साथ ही शियोन का असिस्टेंट जेंगशु को हाय बोलता है और अब इसको पता लगता है कि ये शियोन है और कहने लगती है कि असल में मैं यहाँ पर आपसे इंटरव्यू के बारे में बात करने के लिए आई हूँ। जेंगशु कहने लगती है कि हम इस राइड के दौरान ही बात कर लेते हैं क्योंकि मैं आपके वर्क शेड्यूल को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती। लेकिन शियोन अपनी कार की विंडो ऊपर कर लेता है। अब जेंगशु कहने लगती है कि मैंने अगर इस हफ्ते आपका इंटरव्यू सबमिट नहीं करवाया तो हम इस वीक की कवर स्टोरी पब्लिश नहीं कर पाएंगे। शियोन कहता है कि ये मेरा पर्सनल टाइम है और अगर तुम मुझसे मिलना चाहती हो तो मेरे असिस्टेंट से अपॉइंटमेंट ले सकती हो। ये कहकर ये सारी विंडो बंद कर लेता है।
अब असिस्टेंट जिंगशु को देख रहा होता है तो शियान कहते हैं कि क्या तुम भी गाड़ी से उतरकर जिंगशु के साथ टाइम अरेंज करना चाहते हो? तो असिस्टेंट कहता है नहीं और अपनी सीट पर बैठ जाता है। अब जिंगशु शेन से मिलने के लिए आई होती है। शेन इसको बताती है कि शियान की एक नीस है और उसके ब्रदर इन लॉ का सरनेम चिन है, जो कि मिनग्यू ग्रुप का जनरल मैनेजर है। शियान की फैमिली के बारे में बहुत सारी स्टोरीज हैं और शियान की बहन बहुत ज्यादा मिस्टीरियस है। कुछ लोग कहते हैं कि वो बाहर पढ़ रही है, लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि वो जिंदा ही नहीं है। लेकिन शियान की बहन के बारे में कभी कोई पब्लिक अनाउंसमेंट नहीं आई। शियान की फैमिली जब प्राइवेसी की बात आती है तो वो बहुत ही स्ट्रिक्ट है। जिंगशु कहते हैं कि मेरी भी क्या किस्मत है, शिंगसाओ की गर्लफ्रेंड का अंकल शियान है। साथ ही जिंगशु की दोस्त को मैसेज करती है कि तुम्हें इसी वीक इंटरव्यू करना होगा वरना कवर स्टोरी पर यूलिंग का आर्टिकल छप जाएगा। और अब जिंगशु बहुत परेशान होती कि आखिर ये इंटरव्यू के बारे में क्या करेगी। कंपनी पहुंचकर शियान असिस्टेंट से कहता है कि जिंगशु के साथ मेरा इंटरव्यू तुम जल्द से जल्द शेड्यूल कर दो। तो असिस्टेंट कहता है कि इस पूरा वीक में तो आपकी मीटिंग्स हैं, जल्द से जल्द भी मंडे को ही हो सकता है इंटरव्यू। जबकि दूसरी तरफ जिंगशु शियान से आज इंटरव्यू करने के लिए कह रही होती है, लेकिन शियान तो मीटिंग्स में बहुत ज्यादा बिजी होता है। असिस्टेंट चेन शियान से कहता है कि आने वाली मीटिंग आसान नहीं होने वाली, तो आपको थोड़ा सा रेस्ट करना चाहिए। तो शियान कहते हैं कि तुम फिक्र नहीं करो। असिस्टेंट कहने लगता है कि मैं आपके डैड को लेकर परेशान हूँ, मिस्टर टियान और दूसरों के मिनग्यू के साथ टर्म्स अच्छे हैं क्योंकि मिनग्यू जब चंद साल पहले मुश्किल में आया था तो वो मिनग्यू को छोड़कर नहीं गए थे और उन्होंने आपकी भी मदद की है। अगर आप अपनी बात पर इतना कायम हैं तो क्या चेयरमैन अपनी बात पर कायम नहीं होंगे? शियान कहते कि नहीं, लेकिन वो मेरी मदद भी नहीं करेंगे। इसके बाद मीटिंग में जो सीनियर्स होते हैं वो शियान से कहते हैं कि हमें लीगिंग में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए क्योंकि ऐसा करके हमें गोयोन ग्रुप की भी सपोर्ट हासिल हो जाएगी और ये युनचंग की कामयाबी के लिए काफी अच्छा कदम है। लेकिन शियान कहने लगता है कि लीगिंग ने अपनी टेक्नोलॉजी एडवांस नहीं की है और मुझे लगता है कि ऐसे बहुत से नए लोग हैं जिनको हमारी इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। मिस्टर ली कहने लगते हैं कि युनशंग और मिनग्यू के बारे में बहुत सारी स्टेटमेंट्स न्यूज में फिरती रहती हैं, तुम्हें उनको भी क्लेरिफाई करना होगा और इस कॉपरेशन से युनशंग की स्ट्रेंथ सबके सामने आ जाएगी। शियान कहता है कि हम सब लोग तो युनशंग की स्ट्रेंथ देखना चाहते हैं ना, अगर हमने ये कॉपरेशन कर भी ली और उसके बाद भी हमें कोई सक्सेस हासिल नहीं हुई तो ये सब चीजें बेमायनी हो जाएंगी। और जहां तक बात रही स्टेटमेंट्स की, उसके लिए मैं जल्द ही फाइनेंशियल इंट्रोड्यूस को इंटरव्यू देने वाला हूँ। ये सुनकर सभी लोग थोड़ा सा हैरान हो रहे होते हैं। मीटिंग के बाद शियान असिस्टेंट से अपना इस वीक का स्केड्यूल पूछ रहा होता है तो साथ ही जिंगशु का इसको मैसेज आ जाता है। तो असिस्टेंट कहने लगता है कि इंटरव्यू के बारे में आपका क्या ख्याल है? तो शियान कहता है कि इसको हम जितना जल्दी कर ले उतना ही बेहतर है। ये बहुत ही खुश होते हुए रिप्लाई कर रहा होता है, जिसको देखने के लिए शियान असिस्टेंट के पास आ जाता है। शियान इससे पूछता है कि जिंगशु क्या कह रही है? तो असिस्टेंट कहने लगता है कि वो कह रही है कि क्या आपके पास कल टाइम है? शियान कहता है कि मैं अंकल गॉन के साथ कल हॉर्स राइडिंग के लिए जाने वाला हूँ, तो तुम जिंगशु को भी वहीं पर बुला लो। अब ऑफिस में बैठकर जिंगशु काम कर रही होती है के साथ इसको मैसेज आ जाता है कि कल शियान इसको इंटरव्यू देने के लिए तैयार है, जिस पर जिंगशु तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। ये बात यूलिंग ने भी सुन ली होती है और अब जिंगशु के यहाँ से जाने के बाद ये इसकी डेस्क पर आती है और ड्रॉर में ही इसके इंटरव्यू की आउटलाइन पड़ी होती है। अब घर पर जिंगशु शेन के साथ अपने लिए कपड़े सिलेक्ट कर रही होती है। शेन इसको कह रही होती है कि तुम्हें कल बहुत ही सुंदर लगना है, क्योंकि ऐसा करना तुम्हें तुम्हारे इंटरव्यू में भी मदद देगा। और अब असिस्टेंट इंटरव्यू का टाइम शियोन को भी सेंड कर देता है और इसी मोमेंट पर Episode 2 खत्म हो जाती है।